दो विशाल भूखंड के मध्य छोटा संकरा भूखंड कभी भी उत्तम नहीं माना गया है। भूखंड खरीदते समय यह ध्यान अवश्य दें कि भूखंड सूर्यवेधी या चंद्रभेदी है। प्राथमिक रूप से भवन निर्माण के लिए वर्गाकार या आयताकार भूमि का ही चयन करना चाहिए। विकृत भूमि का चयन कदापि न करें। भवन में भारी वस्तुएं हमेशा दक्षिण या पश्चिम दिशा में ही रखनी चाहिए, पूर्व व उत्तर में कदापि नहीं। भवन के सामने किसी प्रकार का अवरोध जैसे टीला, बड़ा वृक्ष, बिजली का खंभा, ट्रांसफार्मर आदि नहीं होना चाहिए। भवन में एक सीध में दो दरवाजे नहीं रखने चाहिए। इससे सकारात्मक ऊर्जा घर में नहीं टिकती है। भूखंड के सामने कोई धार्मिक स्थल नहीं होना चाहिए। आपका भवन किसी बंद रास्ते का आखिरी मकान नहीं होना चाहिए और न आने वाले रास्ते के ठीक सामने हो। अध्ययनरत छात्र, वृद्ध और आध्यात्मिक व्यक्तियों को पूर्व दिशा की ओर सिर रखकर सोना चाहिए। हैंडपंप या समरसेबल घर के पूर्व या उत्तर दिशा में होना चाहिए।